नमस्कार दोस्तों, मैं Rajeev Saini, international business trainer and motivational speaker. दोस्तों मैं स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल, जहां पर Import Export नॉलेज को हम क्रिटिकल नहीं सिंपल बनाते हैं। तो फ्रेंड्स, एक इंटरेस्टिंग टॉपिक आज आपके लिए लेके आए, how to export to Ghana from India, यानी हिंदुस्तान से हम ghana कैसे export कर सकते हैं, टॉप कंपटीटर कंट्रीज कौन कौन सी जो कि ज़्यादातर ghana को export कर रही हैं, जिसके साथ में हमारा प्राइसिंग एंड क्वालिटी का कंपटीशन होने वाला है। ghana के बारे में aglobalexport की टेक्निकल रिसर्च क्या बोलती है, टॉप export पार्टनर्स क्या है ghana के, यानी ghana किसको सबसे ज़्यादा export करता है, कौन कौन सी कंट्री को export करता है, टॉप प्रोडक्ट कौन कौन सी जो कि ghana सबसे ज़्यादा Import करता है, ताकि हम उसको टारगेट कर सकते हैं ghana को export करने के लिए। मेन सीपोर्ट्स कौन कौन से, मेन एयरपोर्ट्स कौन कौन से जहां से आपको सस्ता शिपिंग मिल सकता है। तो वो सब क्वेश्चन का आंसर लेके छोटे से वीडियो में बने रहे हमारे साथ। सबसे पहला हमारा पॉइंट है टॉप कंपिटिटर कंट्रीज, यानी वो कौन कौन सी कंट्रीज जो कि ज़्यादातर ghana को export करी, जिसके साथ में हमारा प्राइसिंग एंड क्वालिटी का कंपटीशन होने वाला है। तो उसमें सबसे पहले पायदान पे आता है चाइना। चाइना यहाँ पे सबसे ज्यादा ghana को export कर रहा है। चाइना चाइना ghana को export भी करता है और ghana से Import भी करता है। तो चाइना ghana को कितना export कर रहा है, ghana को export कर रहा है 1.89 बिलियन यूएस डॉलर का ghana ghana को export कर रहा है China, that is 18.1% of the total Ghana import. अगर मैं बात करूं यूएसए की, यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका जो हमेशा राजा की तरह Import करता है और export भी करता है, तो यूएसए कितना export कर रहा है, यूएसए 976 मिलियन यूएस डॉलर का export कर रहा है ghana को, that is around 9.35% of the total import of Ghana. अगर मैं यूके की बात करूं, यूनाइटेड किंगडम, तो यूनाइटेड किंगडम 685 मिलियन यूएस डॉलर का कर रहा है ghana को export, that is 6.56% of the total import of Ghana. अगर मैं इंडिया की बात करूं, Hindustan, we are the world fourth largest exporter to Ghana, यानी we are the Ghana's fourth importing partner. तो हिंदुस्तान कितना export करा, हम लोग export कर रहे हैं 582 मिलियन यूएस डॉलर का, that is around 5.57% of the total Ghana import. Belgium fifth number पे आता है, तो बेल्जियम भी पीछे नहीं है, बेल्जियम 532 मिलियन यूएस डॉलर का export कर रहा है, that is around 5.1% of the total Ghana import. अगर मैं टेक्निकल रिसर्च की बात करूं, aglobalexport की टेक्निकल रिसर्च क्या बोलती है ghana के बारे में, ghana में क्या अपॉर्चुनिटी है, तो टेक्निकल रिसर्च जहां भी होता है उसमें सबसे पहले पायदान पे आता है इकोनॉमी, यानी वो कितना बड़ा देश है, कितनी पॉपुलेशन है, कितना पर कैपिटा इनकम है। तो अगर अब इकोनॉमी की बात करें तो छोटी इकोनॉमी है लेकिन अच्छी इकोनॉमी है। इकोनॉमी कितनी है, इकोनॉमी है 74.26 बिलियन यूएस डॉलर का, जो भी डाटा रिसर्च के दौरान हमारी टेक्निकल टीम के सामने आया है। तो 74.26 बिलियन यूएस डॉलर का टोटल इकोनॉमी है। पॉपुलेशन भी बहुत ज्यादा नहीं है, 3.2 करोड़ की पॉपुलेशन है, जिसमें हिंदुस्तानी 11 करोड़ 11,000 है, यानी as per the Indian embassy authentic data 11,000 Indian लोग वहां पे जो business कर रहे हैं या फिर जॉब कर रहे हैं या फिर अलग अलग तरीके से मैक्सिमम business लोग वहां पर हैं।
अगर मैं पर कैपिटा इनकम की बात करूं तो पर कैपिटा इनकम भी ठीक ठाक है, लगभग 2374 यूएस डॉलर, यानी हर कोई एक जो सिटीजन है जो ghana में रह रहा है 2374 US dollar on an average per year कमा रहा है। हिंदुस्तान का जैसे 2500 यूएस डॉलर आता है, तो हिंदुस्तान से थोड़ा सा जस्ट कम है, आसपास ही है। लेकिन इंडिया एक बहुत बड़ी कंट्री है और ghana एक बहुत छोटी कंट्री है। अगर मैं टोटल इंपोर्ट की बात करें तो टोटल कितना इंपोर्ट करता है ghana, ghana इंपोर्ट करता है 10.4 बिलियन यूएस डॉलर का। और ghana एक्सपोर्ट कितना करता है, ghana एक्सपोर्ट करता है 16.7 बिलियन यूएस डॉलर का। यानी आप इसे अंदाजा लगा सकते हैं कि ghana एक्सपोर्ट ज्यादा कर रहा है, इंपोर्ट कम कर रहा है। तो वो कंट्री जो ज्यादा से ज्यादा एक्सपोर्ट करेगी, इंपोर्ट कम करेगी, तो वो एक्सपोर्ट सरप्लस होगी, एक्सपोर्ट डिफिशिट नहीं होगी। तो जो कंट्री एक्सपोर्ट डिफिशिट नहीं होगी वो कंट्री की इकोनॉमी ग्रो करेगी, जल्दी ग्रो करेगी, फास्ट ग्रो करेगी। उसका जो, जो, जो करेंसी है, करेंसी का भी वेटेज ज़्यादा होगा, उसकी करेंसी ऊपर जाएगी, उसके कंट्री की इकोनॉमी बूस्ट होगी। तो अगर मैं जीडीपी की बात करूं, GDP by different different sectors उसका कितना एक्सपोर्ट कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, तो एग्रीकल्चर अगर प्रोडक्ट की बात करूं तो एग्रीकल्चर सेक्टर 18.3% का कंट्रीब्यूट करें, इंडस्ट्री 27% का कंट्रीब्यूट करिए, सर्विस इंडस्ट्री 57% का कंट्रीब्यूट करिए। अगर मैं कैपिटल की बात करूं कि कैपिटल क्या लग जाती है घाना की, तो घाना की कैपिटल है एक्रा। एक्रा में आप एक्सपोर्ट भी कर सकते हैं और बाकी सिटीज़ में भी कर सकते हैं, और ये लार्जेस्ट सिटी भी है। लैंग्वेज नॉर्मली इंग्लिश चलती है तो वो लैंग्वेज की भी बहुत ज़्यादा आपको दिक्कत नहीं है। अगर मैं करेंसी की बात करूँ तो करेंसी आती है Ghanaian cedi, one Ghanaian cedi is equals to 9.9 INR, यानी मुझे एक अगर घानायन सीडी खरीदना है तो 9.9 रुपीज़ देना होगा। यानी हमसे वो बहुत ज़्यादा छोटा देश है, लेकिन करेंसी उससे हम हमसे बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, यानी हमसे लगभग 10 गुना ज़्यादा उसकी करेंसी है। तो मेरे हाथ जोड़ के प्रार्थना है मेरे भाई बहन जो हिंदुस्तान में रहते हैं, जो हमारे सिटीजन हैं, हिंदुस्तानी लोग, जो फार्मर हैं, जो आ, किसान हैं, जो मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं, जो ट्रेडिंग कर रहे हैं, आप ज़्यादा से ज़्यादा एक्सपोर्ट करें, आप इंपोर्ट कम करें और ज़्यादा से ज़्यादा एक्सपोर्ट करें, ताकि हमारी हिंदुस्तान की करेंसी को आप आगे जाते हुए देखेंगे। अभी तो 77 रुपीज़ पर डॉलर के हिसाब से चल रहा है, जो कि बहुत कम लो लेवल पे आप देखने को मिल रहा है। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा आप इसका एक्सपोर्ट करें। अगर मैं लोकल की लोकेशन की बात करूं कि ghana की लोकेशन क्या पड़ती है, आप इसको मैप में भी देख सकते हैं। ये वेस्ट अफ्रीका की कंट्री है, तो नॉर्मली ये जो माली है, नाइजीरिया, उसके पास में पड़ती है, आप इसको मैप में देख सकते हैं। अगर मैं टॉप प्रोडक्ट्स की बात करिए, कौन कौन से प्रोडक्ट है जो कि ghana सबसे ज़्यादा इंपोर्ट करता है, तो उसमें सबसे पहले पायदान पे आता है आप मोटर, इसके motor vehicle and spare parts. तो वो अगर आपके पास में motor vehicle and spare parts है तो वो भी आप टारगेट कर सकते हैं ghana को। तो ghana कितना इंपोर्ट करा, ghana 1.69 बिलियन यूएस डॉलर का, बिलियन में व्यापार हो रहा है, 1.69 बिलियन यूएस डॉलर का motor vehicle and spare parts वो इंपोर्ट करा है from different different country, even वो हिंदुस्तान से भी इंपोर्ट करा। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा ताकत लगाइए, ज़्यादा से ज़्यादा आप एफर्ट लगाइए ghana में एक्सपोर्ट करने के लिए। ghana से हम इंपोर्ट करते हैं और एक्सपोर्ट उसको कम करते हैं, तो आप ज़्यादा से ज़्यादा एक्सपोर्ट करें ताकि हमारी कंट्री भी एक्सपोर्ट सरप्लस हो और हमारी कंट्री का जो इकोनॉमी है वो जल्दी बूस्ट हो।
मशीनरी, बॉयलर, मैकेनिकल इक्विपमेंट्स की बात करें तो वो 1.36 बिलियन यूएस डॉलर का इंपोर्ट करता है। इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक आइटम अगर हम बात करें तो वो 685 मिलियन यूएस डॉलर का पर ईयर इंपोर्ट करता है। अगर मैं सीरियल्स की बात करूं, यानी जो दाल रहती है, जैसे उड़द की दाल, मूंग की दाल, ये मसरी की दाल, जो अलग अलग हरहर की दाल, जो हरहर, जो हर तरीके की जो दाल रहती है, इंडिया तो वैसे भी एग्रीकल्चर बहुत ज़्यादा होता है, वहाँ पे भी होता है। तो बेसिकली आप जो दालें हैं ज़्यादा से ज़्यादा आप एक्सपोर्ट कीजिए। दाल कितनी export import कर रहा है वो five five twenty two million US dollar का पर ईयर इंपोर्ट कर रहा है। अगर मैं प्लास्टिक एंड प्लास्टिक प्रोडक्ट की बात करूं जो कि गुजरात से बहुत ज़्यादा एक्सपोर्ट होते हैं, तो प्लास्टिक एंड प्लास्टिक प्रोडक्ट वो एक्सपोर्ट वो इंपोर्ट करा 499 मिलियन यूएस डॉलर का। अगर मैं आयरन एंड इट्स प्रोडक्ट की बात करूं, आयरन आयरन प्रोडक्ट की मतलब रॉ आयरन नहीं, आयरन एंड इट्स प्रोडक्ट, तो वो 391 मिलियन डॉलर का पर ईयर इंपोर्ट कर रहा है। अगर मैं बात करूं सॉल्ट, सल्फर, लाइमस्टोन, इस टाइप की जो प्रोडक्ट है वो 374 मिलियन यूएस डॉलर का पर ईयर इंपोर्ट कर रहा है। अगर मैं iron and steel, raw iron and steel की बात करूं, जैसे बीम हो गया, चैनल हो गया, या एमएस की प्लेट होगी, आयरन की प्लेट, कुछ भी इस टाइप का जो रॉ मटेरियल है वो three fifty, three fifty nine, three fifty nine million US dollar का पर ईयर इंपोर्ट कर रहा है। अगर मैं oil, mineral, edible oil, mineral fuel की अगर बात करूं तो वो 299 मिलियन यूएस डॉलर का पर ईयर इंपोर्ट कर रहा है। अगर मैं केमिकल, ऑर्गेनिक केमिकल जो कि गुजरात से बहुत ज़्यादा जाता है, अगर आप गुजरात के रहने वाले तो आप टारगेट कर सकते हैं ghana को, तो केमिकल, ऑर्गेनिक केमिकल वो 230 मिलियन यूएस डॉलर का पर ईयर इंपोर्ट करता है। अगर मैं फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट की बात करूं तो फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट में भी हमारे पास में FDA approved more than 5000 unit से हिंदुस्तान में, हिमाचल में, गुजरात में बहुत ज़्यादा यूनिट्स है। तो आप सस्ती अगर दवाइयाँ बनती है तो वो पूरे वर्ल्ड में हिंदुस्तान में सबसे ज़्यादा बनती है, इसलिए ऑर्डर आते हैं हमारे पास में। तो आप जो फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट है, बस इसमें कमी है कि हम उसका रॉ मटेरियल चाइना से लेते हैं। तो मेरा हाथ जोड़ के प्रार्थना है हमारी जो फार्मास्यूटिकल कंपनीज है, आप ज़्यादा से ज़्यादा इसका रॉ मटेरियल भी प्रोडक्शन करना चालू कीजिए ताकि हम इंपोर्ट के ऊपर डिपेंडेंट कम हो जाए, हमारी डिपेंडेंसी कम हो जाए। मैं इंपोर्ट को बंद करने की बात नहीं कर रहा हूँ, डिपेंडेंसी कम होगी ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा एक्सपोर्ट कर सकें और हिंदुस्तान की करेंसी ऊपर जाए। तो फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट वो two twenty six million dollar का पर ईयर इंपोर्ट कर रहा है। अगर मैं फिश एंड सी फूड्स की बात करूं, मछली और सी फूड्स जो रहते हैं वो कितना इंपोर्ट करता है, 206 मिलियन यूएस डॉलर का पर ईयर इंपोर्ट कर रहा है। अगर मैं रबड़ एंड रबड़ प्रोडक्ट्स की बात करूं तो 180 मिलियन यूएस डॉलर का इंपोर्ट कर रहा है। अगर मैं एडिबल ऑयल की बात करूं तो 180 मिलियन यूएस डॉलर का इंपोर्ट कर रहा है। अगर मेन सी पोर्ट्स की बात करूं, मेन कौन कौन से सी पोर्ट है जिसके साथ में आप, आ, जिसके साथ आप, आप निगोशिएशन करके अच्छा प्राइस आप ले सकते हैं, तो पोर्ट ऑफ टेमा है, उसके साथ आप बात कर सकते हैं। पोर्ट ऑफ टाकोरेडी है, उसके साथ आप बात कर सकते हैं। वहां से अपना जिसे आप शिपमेंट भेजेंगे तो उनके साथ में आप बात करेंगे, गूगल में आप ये सर्च कर सकते हैं। पोर्ट ऑफ साल्ट पॉन्ड है, उसके साथ आप बात कर सकते हैं। अगर मेन एयरपोर्ट की बात करें, वैसे तो बहुत ज़्यादा मेन एयरपोर्ट है, लेकिन कोटाका जो मेन एयरपोर्ट है, कोटाका इंटरनेशनल एयरपोर्ट, उसके साथ आप बात कर सकते हैं, आपको अच्छा प्राइस आपको देखने को मिलेगा।
कुमारसी कुमासी कुमासी इंटरनेशनल एयरपोर्ट है, उसके साथ आप बात कर सकते हैं। टोमाले टोमाले इंटरनेशनल एयरपोर्ट है, उसके साथ आप बात कर सकते हैं जब आप अपना कंसाइनमेंट भेज रहे हैं। तो फ्रेंड्स अगर ये वीडियो आपको पसंद आई जरूर आप इसको लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स और फैमिली में इसको जरूर शेयर कीजिए। हर एक उस हिंदुस्तानी को शेयर कीजिए जो कि ghana में export करना चाहता है, हर एक उस उस हिंदुस्तानी को आप शेयर कीजिए जो कि लोकल में बिजनेस कर रहा है, इंटरनेशनल मार्केट में आना चाहता है, जॉब कर रहा है, बिजनेस में आना चाहता है, जॉब कर रहा है, डायरेक्ट इंटरनेशनल मार्केट में आना चाहता है। आप हर एक उस हिंदुस्तानी को आप ये फैला दीजिए। और मेरे द्वारा दी गई जानकारी में अगर कुछ छूट गया, कुछ आप उसमें एडिशनल वैल्यू ऐड करना चाहते हैं तो जरूर आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। और हमारा फोर्टीन जून से नया बैच चालू हो रहा है, online practical live face to face आप मुझसे पढ़ाई करेंगे, मुझसे आप सीखेंगे। तो प्रैक्टिकली आप सीखने के लिए हमारा फोर्टीन जून को जो नया बैच चालू हो रहा है उसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। और हमेशा की तरह से खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, ग्रो करते रहिए और हिंदुस्तान का export बढ़ाने में हमारी मदद कीजिए। Let's do export together. Thank you, thank you very much.